तो आज फिर एक बार आ गया हूं आप सभी की प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन लेके और आप सभी के प्रीशियस टाइम को सेव करने के लिए। आज का जो टॉपिक लेके आया हूं उसका नाम है notify team members on Google chat for new activity in Zoho invoice automatically. सिखाने वाला हूं कि कैसे आप अपने टीम मेंबर्स को जो कि मौजूद हैं गूगल हैंगआउट्स चैट के ऊपर, उन लोगों को कैसे Notify कर सकते हैं आपकी New Activity जो हो रही है आपके Zoho Invoice में उसके बारे में। जी हाँ, इसके अंदर आपके इन्वॉल्वमेंट की जरूरत नहीं पड़ेगी, ये पूरी चीज ऑटोमेटिकली होगी। क्या होगा, जैसे ही आपके Zoho Invoice में कोई New Activity होगी तो ऑटोमेटिकली उस एक्टिविटी से रिलेटेड एक मैसेज क्रिएट होगा और सेंड हो जाएगा आपके गूगल हैंगआउट्स चैट के ऊपर, जिससे कि आपके जितने भी टीम मेंबर्स हैं उन सभी को इंफॉर्मेशन मिल जाएगी कि ये New Activity हुई है, है ना। और ये automation करने के लिए आपको किसी भी तरह की कोडिंग स्किल्स का आना जरूरी नहीं है, बस हेल्प लगेगी तो एक सॉफ्टवेयर की जिसका नाम है Pabbly Connect, क्योंकि आपको पता ही होगा दोनों ही डिफरेंट एप्लीकेशंस हैं, इन दोनों का आपस में कोई कनेक्शन नहीं है। और Pabbly Connect का तो काम ही यही है कि वो अलग-अलग प्रकार के एप्लीकेशंस को आपस में इंटीग्रेट कर देता है, जोड़ देता है। और मैं आपको एक बात और बता देता हूं कि Pabbly Connect को आप फ्री सॉफ्टवेयर कह सकते हैं, क्योंकि 100 टास्क मंथली के फ्री देता है और आप फ्री में जो है अकाउंट भी बना सकते हैं। तो फिर देर किस बात की है, आइए मैं आप लोगों को सिखाता हूं कि कैसे आप भी इस automation को सेट करके अपना टाइम और पैसे दोनों सेव कर सकते हैं। पूरी प्रोसेस बताऊंगा कि कहां पे क्या करना है, कहां पे क्या नहीं करना, अभी अपनी स्क्रीन पर। ओके, सबसे पहले हम अपने ब्राउजर में टाइप करेंगे P A B B L Y, Pabbly dot com press enter. यह है ऑफिशियल वेबसाइट। क्लिक करेंगे साइन अप फ्री पे अपना अकाउंट एकदम फ्री में बनाने के लिए। मैं ऑलरेडी अपना अकाउंट बना चुका हूं, that's why मैं क्लिक करूंगा साइन इन पे। फर्स्ट ऑप्शन आएगा साइन इन पे क्लिक करने के बाद Pabbly Connect का, क्लिक करूंगा एक्सेस now पर। एक्सेस now पे क्लिक करने के बाद ओपन हो जाएगा Pabbly Connect का डैशबोर्ड। ओके, डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। राइट हैंड साइड पर क्रिएट वर्कफ्लो का ऑप्शन आएगा, उस पर क्लिक करके अभी हमें अपने वर्कफ्लो को एक नाम दे देना है। मैं नाम दे देता हूँ Zoho Invoice, Zoho Invoice to Google Hangouts chat. Okay, मैंने नाम दे दिया Zoho Invoice to Google Hangouts chat. आप कुछ और नाम देना चाहते हैं तो आप वो नाम भी दे सकते हैं। एक इंपॉर्टेंट बात बता देता हूं कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का। आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी ये सेम वर्कफ्लो अपने अकाउंट में यूज़ कर पाओगे, वो भी एकदम फ्री में। वर्कफ्लो को नाम दिया, मेरे सामने दो विंडोज़ आ गई, ट्रिगर और एक्शन की, दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं integration में। Trigger means when this happens, जब भी ऐसा हो। एक्शन का मतलब do this, ऐसा कर दो। टॉपिक क्या है हमारा, हम चाहते हैं कि हमारे Zoho Invoice में जब भी कोई न्यू इनवॉइस क्रिएट हो तो ऑटोमेटिकली हमारे गूगल हैंगआउट्स चैट पे उसका एक मैसेज जो है इन्फॉर्मेशन के तौर पे चला जाए।
फर्स्ट एप्लीकेशन में हम चूज़ करेंगे Zoho Invoice को। सर्च किया और चूज़ कर लिया Zoho Invoice को, कहाँ है ये रहा, ठीक है। सर्च करके चूज़ कर लेंगे Zoho Invoice को। देन ट्रिगर इवेंट में चूज़ करेंगे न्यू इनवॉइस, ओके। उसके बाद नीचे Pabbly Connect ने दिया है हमें एक वेबहुक यूआरएल, जिसको कॉपी कर लेंगे और नीचे दिए गए इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करते हुए इंटीग्रेट कर देंगे हम हमारे Pabbly Connect को Zoho Invoice से। चलना होगा हमें हमारे Zoho Invoice के डैशबोर्ड पे, तो ये है मेरे Zoho Invoice का डैशबोर्ड। सिंपली क्लिक करूंगा मैं सेटिंग्स पे। सेटिंग्स पे क्लिक करने के बाद यहाँ एक ऑप्शन है automation का, क्लिक कीजिए automation पे। देन उसके बाद आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे ऑप्शन है वेबहुक्स का, क्लिक कीजिए वेबहुक्स पे। वेबहुक्स पे क्लिक करने के बाद न्यू वेबहुक पे क्लिक करके आपकी वेबहुक को एक नाम दे दीजिए। मैं नाम दे देता हूँ Google Hangouts Chat, ओके। मैंने एक सिंपल सा नाम दिया है Google Hangouts Chat. Then यहाँ पे मॉड्यूल आप सेलेक्ट कर लीजिए इनवॉइस, ओके, क्योंकि इनवॉइस काम कर रहे हैं ना। देन डिस्क्रिप्शन स्किप करता हूँ। यूआरएल टू Notify के अंदर जो Pabbly Connect ने आपको यूआरएल दिया था उसको कॉपी कीजिए और यहाँ पे आके कर दीजिए पेस्ट। पोस्ट रहने दीजिए, इसको सेल्फ ऑथराइज रहने दीजिए। देन नीचे आके पैरामीटर्स को स्किप कीजिए। देन अपेंड ऑल पैरामीटर्स पे क्लिक करके नीचे सेव पे क्लिक कर दीजिए, ओके। सेव पे क्लिक करने के बाद आपकी वेबहुक सक्सेसफुली क्रिएट हो गई है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। देन आपको चलना है वर्कफ्लो रूल्स पे। वर्कफ्लो रूल्स पे क्लिक करने के बाद आप क्लिक कीजिए new workflow rule, okay. Workflow rule name दे दीजिए, यहाँ पे हम नेम दे देते हैं फॉर इनवॉइस, ओके। मैंने नाम दिया है फॉर इनवॉइस, ठीक है। आप कुछ और भी नाम दे सकते हैं, ठीक है। मॉड्यूल यहाँ पे हमको सेलेक्ट कर लेना है इनवॉइस, देन नेक्स्ट पे क्लिक करना है, ओके। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे इवेंट बेस्ड को हमको सिलेक्ट करना है, है ना। When an invoice is created को सिलेक्ट कर लेना है, देन क्लिक करना है नेक्स्ट पे। उसके बाद फिल्टर द ट्रिगर्स को स्किप करते हुए नेक्स्ट पे क्लिक करना है। देन जो है इमीडिएट एक्शंस के अंदर टाइप पे आपको सिलेक्ट करना है वेबहुक्स को, ठीक है। और नेम पे सिलेक्ट करना है जो आपने अभी वेबहुक क्रिएट की है, जिसका नाम है Google Hangouts Chat, ओके। इसको सिलेक्ट कर लेना है जो भी आपने नाम दिया है, ठीक है। देन यहाँ पे आपको जो है सेव पे क्लिक कर देना है आके, ओके। सेव पे क्लिक करने के बाद जैसा कि आप देख रहे हैं the workflow has been created. चल के चेक करते हैं Pabbly Connect के पास। यहाँ पे आप देख रहे हैं रिस्पॉन्स रिसीव्ड हुआ है, इस पे हम क्लिक कर देंगे रिकैप्चर वेबहुक पे, यस पे क्लिक करेंगे। देन अभी आप देख पा रहे हैं वेटिंग फॉर वेबहुक रिस्पॉन्स का ऑप्शन आ रहा है। मीन्स ये रिस्पॉन्स का वेट कर रहा है, वेट कर रहा है Pabbly Connect की कब कोई इनवॉइस क्रिएट हो और मैं उसका डेटा कैप्चर करूँ। सो, चलते हैं एक इनवॉइस क्रिएट करते हैं और चेक करेंगे कि Pabbly Connect के पास उसकी डिटेल्स कैप्चर होती हैं या नहीं। सो, यहाँ पे इनवॉइस प्लस पे क्लिक करके मैं यहाँ पे एक इनवॉइस क्रिएट कर देता हूँ। कस्टमर को मैं यहाँ पे से सिलेक्ट कर लेता हूँ, संजय मिश्रा के साथ जो है मैं इनवॉइस क्रिएट कर रहा हूँ, ये है ना। इनवॉइस आईडी यहाँ पे आ गई है, इनवॉइस नंबर ऑटोमेटिकली ऐड हो जाएगा, ठीक है। टर्म्स जो है आप यहाँ पे ड्यू ऑन रिसिप्ट जो है सिलेक्ट कर सकते हैं, ड्यू डेट आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं, है ना। और यहाँ पे हम आइटम जो है ऐड कर देते हैं, ठीक है। मान लीजिए ओप्पो नाइन एक्स है, है ना, वन डॉलर का, ठीक है। और यहाँ पे जो सेकंड वाला है इसको मैं हटा देता हूँ, है ना, क्योंकि एक ही आइटम का इनवॉइस हम क्रिएट कर रहे हैं, है ना। देन नीचे आ जाएंगे, है ना, I I have received the payment पे क्लिक करेंगे, यस कैश में लिए हमने पेमेंट, ठीक है। और यहाँ पे ईमेल सेंड करना चाहते हैं कि नहीं आप जो कस्टमर है उनको आप करना चाहते हैं तो इसको चेक इन रहने दीजिएगा, मैं नहीं करना चाहता, दैट्स वाई चेकआउट कर दिया। देन मैं क्लिक करूँगा सेव पे, तो इनवॉइस जो है सक्सेसफुली क्रिएट हो जाएगा। मैंने क्लिक किया सेव पे, the invoice has been created. यहाँ पे आप देख रहे हैं इनवॉइस क्रिएट हो गया है दस डॉलर का, है ना, बैलेंस ड्यू है zero, okay, Oppo nine X का, है ना, इनवॉइस यहाँ पे सक्सेसफुली क्रिएट हो गया है, है ना। अब हम चल के चेक करते हैं Pabbly Connect के पास इसकी डिटेल्स पहुंची है कि नहीं। संजय मिश्रा के नाम से इनवॉइस क्रिएट हुआ है। Pabbly Connect ने तुरंत डेटा कैप्चर कर लिया है, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं दस डॉलर की जो पेमेंट हुई थी यहाँ पे दस डॉलर आप देख पा रहे हैं, है ना। और भी सारी डिटेल्स हैं यहाँ पे हमारे पास। ओप्पो नाइन एक्स नाम था आइटम का, तो यहाँ पे ओप्पो नाइन एक्स है, ठीक है। इनवॉइस नंबर हमारे सामने है, है ना, इनवॉइस नंबर भी हमारे सामने है और भी सारी डिटेल्स हैं। नीचे स्क्रॉल करता जाऊंगा तो डिटेल्स आती जाएंगी, है ना। डेट जो है हमारे सामने है, है ना। और भी देख लेते हैं हम, कस्टमर नेम हमारा ये रहा संजय मिश्रा, ठीक है, है ना। और इनवॉइस डेट हमारे सामने है, ठीक है, thanks for your business percentage वगैरह वगैरह, सारी लगभग सारी की सारी डिटेल्स जो है Pabbly Connect ने अपने पास कैप्चर कर ली हैं, है ना, सभी की सभी। इनवॉइस की हमारे पास यूआरएल भी है, ये रही इनवॉइस यूआरएल, ओके। इससे सीधे हम इनवॉइस पे पहुंच जाएंगे। इस बार एक बार इसको कॉपी करके एक न्यू टैब में ओपन करके देख लेता हूँ, ओके, है ना, <coughs> ठीक है। सो यहाँ पे हम सीधे इनवॉइस पे आ गए ना, संजय मिश्रा के इनवॉइस नंबर, ड्यू डेट वगैरह वगैरह और पूरा इनवॉइस है, ठीक है। तो हमारे पास यूआरएल भी है। अब मैं चाहता हूँ कि ये सारी डिटेल्स जो है मेरे गूगल हैंगआउट्स पे चैट पे सेंड हो जाएं, ताकि मेरी टीम को पता चल जाए कि हाँ ये एक इनवॉइस क्रिएट हुआ है संजय मिश्रा के नाम से। तो ऐसा करने के लिए मैं सेकंड एप्लीकेशन में चूज़ करूँगा हैंगआउट्स को, सर्च किया हैंगआउट्स को और चूज़ कर लिया, ठीक है। देन एक्शन इवेंट में चूज़ करूँगा क्रिएट मैसेज को, उसके बाद क्लिक करूँगा कनेक्ट पे कनेक्शन के लिए। कनेक्ट पे क्लिक करने के बाद ये मुझसे मांग रहा है chat webhook URL. Chat webhook URL के लिए आपको चलना होगा अपने गूगल हैंगआउट्स चैट पे। तो ये मेरा गूगल हैंगआउट्स चैट, जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे दो स्पेसेस हैं, एक Pabbly Connect और एक Pabbly Team. सो ये Pabbly Team वाला जो स्पेस है, मैं इस स्पेस पे चाहता हूँ कि जो है मैसेज सेंड हो जब भी कोई इनवॉइस क्रिएट हो। तो इस पेज को, इस स्पेस को इंटीग्रेट करने के लिए इसके नाम के साइड में ड्रॉप डाउन पे क्लिक करूँगा, मैनेज वेबहुक्स पे जाऊँगा। देन यहाँ पे कई सारी वेबहुक्स हैं, इनमें से एक को डिलीट कर देता हूँ। देन ऐड अनदर पे क्लिक करके एक न्यू वेबहुक ऐड करता हूँ, जिसको मैं नाम दे देता हूँ Zoho Invoice, ओके। मैंने नाम दे दिया Zoho Invoice, आप कुछ और नाम भी दे सकते हैं। Zoho Invoice के नाम से वेबहुक मिल गई है, इसको कॉपी कीजिए, आइए Pabbly Connect पर यहाँ पे कर दीजिए पेस्ट। देन अब आती है मैसेज की बारी। तो मैसेज किस तरीके का सेंड करने वाले हैं, तो मैसेज मैं मैनुअली भी टाइप करूंगा और इसमें डेटा मैप भी करूंगा। मैप करना क्या होता है सबसे पहले तो वो बता देता हूँ। ट्रिगर एप्लीकेशन से मिले हुए डेटा को जब हम हमारी एक्शन एप्लीकेशन में सेलेक्ट करके ऐड कर देते हैं तो उसी को हम कहते हैं मैपिंग।
तो अभी मैं कैसे उस टेक्निक का यूज़ करता हूँ अभी वो मैं आपको करके दिखाऊंगा। तो एक मैसेज फॉर्मेट मैंने जो है अपना ऐसा करके लिख दिया है, ठीक है, इनवॉइस क्रिएटेड, देन दो बार एंटर, इनवॉइस नंबर, ठीक है, उसके बाद कस्टमर नेम, ठीक है, उसके बाद प्रोडक्ट, उसके बाद अमाउंट, उसके बाद invoice URL. Okay, सो इस तरीके का एक मैसेज जाएगा। ये जो मैंने मैनुअली लिखा है ये सेम रहेगा हर मैसेज में। अब इसकी जो वैल्यूज़ है ना वो इनवॉइस के अकॉर्डिंग चेंज होती रहेंगी ऑटोमेटिकली, ठीक है। तो हमें क्या करना होगा चेंज करवाने के लिए, हमें उन्हें मैप करना होगा। इसलिए मैप करना बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। जब हम चीज़ों को मैप करेंगे तो ही वो अगली बार नेक्स्ट टाइम ऑटोमेटिकली चेंज होके सेंड होंगी, ठीक है। तो यहाँ पे इनवॉइस नंबर कैसे मैप करेंगे, ब्लैंक फील्ड पे क्लिक किया, नीचे ऑप्शन आने लगा मेरी ट्रिगर एप्लीकेशन का, क्लिक किया इस पर, देन इनवॉइस नंबर यहाँ पे हम सर्च कर लेते हैं, इनवॉइस नंबर, ओके, ये आ गया इनवॉइस नंबर, क्लिक करके इसको यहाँ पे मैंने मैप कर दिया सिंपल। कस्टमर नंबर इसी तरह से हम मैप कर देते हैं, ओके। सो यहाँ पे मैं सर्च कर लेता हूँ customer name, sorry customer number नहीं, कस्टमर नेम, ठीक है, ये आ गया संजय मिश्रा, मैप कर दिया सिंपल। देन इसी तरह से हम प्रोडक्ट भी मैप कर देते हैं, है ना। आइटम जिसको यहाँ पे आया होगा आइटम के नाम से, आइटम नेम, ठीक है। सो यहाँ पे आइटम का नेम मिल जाएगा मुझे, है ना, आ, नहीं दिख रहा है, एक सेकेंड, प्रोडक्ट से सर्च करता हूँ, है ना, जो प्रोडक्ट ख़रीदा है उसका नाम एक बार मैं इसमें स्क्रॉलिंग करके देख लेता हूँ। ओके, सो प्रोडक्ट नेम था हमारा ओप्पो नाइन एक्स करके कुछ था शायद, है ना। सो ये रहा, है ना, line item name, okay, Oppo nine X map कर दिया सिंपल, ठीक है। अब आ जाते हैं अमाउंट पे, तो अमाउंट भी मैप कर देंगे हम, ठीक है। यहाँ पे हम सर्च करेंगे अमाउंट, ठीक है, ठीक है। <clears throat> तो अमाउंट, टोटल अमाउंट करेंगे हम, टोटल अमाउंट हमको नीचे मिल जाएगा, स्क्रॉल करके चेक कर लेते हैं एक बार। टोटल अमाउंट नहीं, ये भी नहीं है। <clears throat> यहाँ पे बहुत सारा डेटा आता है, दैट्स वाई इसको सर्च करने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाता है, है ना। टोटल अमाउंट ये रहा, इनवॉइस टोटल फॉर्मेटेड अमाउंट ये रहा, ठीक है, इसको मैप कर दिया सिंपल। देन आ जाते हैं इधर इनवॉइस यूआरएल पे, ओके। सो यहाँ पे इनवॉइस यूआरएल सर्च कर लेंगे, इनवॉइस यूआरएल के नाम से सर्च कर लेंगे, तो यूआरएल ये मिल गई हमें इनवॉइस की यूआरएल, क्लिक करके मैप कर दी सिंपल। अब जैसे ही क्लिक करूंगा सेवन सेंड टेस्ट रिक्वेस्ट पे, pabbly टीम वाले इस चैनल के ऊपर यहाँ पे एक न्यू मैसेज जो है क्रिएट हो जाएगा, जो कि कुछ इस तरीके का होगा। क्लिक करता हूँ save and send test request पे, तो मैंने क्लिक किया save and send test request पर, रिस्पॉन्स रिसीव्ड हो गया है सक्सेसफुली, एकदम पॉजिटिव रिस्पॉन्स है, चल के चेक करते हैं। सो यस, यहाँ पे मैसेज आ गया, एकदम परफेक्टली मैसेज आया जैसा मैं चाह रहा था। New invoice created, invoice number this, customer name Sanjay Mishra, product Oppo nine X, amount ten dollars, Invoice URL. Invoice URL पे क्लिक करता हूँ तो सीधे पहुँच जाता हूँ अपने इनवॉइस के ऊपर। ओके, जो भी इनवॉइस क्रिएट हुआ था उसके ऊपर, है ना। तो इसकी, इस मैसेज की प्रेजेंस बता रही है कि मैंने अपना automation सेट कर दिया सक्सेसफुली। सेव पे क्लिक करना है और अब मेरा काम खत्म हो गया है। अब काम है सॉफ्टवेयर का। अब मुझे कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, सारा काम सॉफ्टवेयर करेगा। क्या करेगा सॉफ्टवेयर? अब बस जैसे ही मुझे जाके सिर्फ एक न्यू इनवॉइस क्रिएट करना है, मैं जाके कोई भी इनवॉइस क्रिएट करूँगा तो ऑटोमेटिकली उस इनवॉइस की सारी डिटेल्स, जैसे कि invoice number, customer name, product, amount, invoice URL यहाँ पे ऑटोमेटिकली ऐड हो जाएंगी, है ना। और उसमें मेरे इन्वॉल्वमेंट की एक परसेंट भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, है ना। ना सिर्फ इन एप्लीकेशंस को Pabbly Connect की हेल्प से आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को इंटीग्रेट कर सकते हो, ऑटोमेट कर सकते हो बिना किसी परेशानी के। जाते जाते एक बात फिर से बता देता हूँ कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का। आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी ये सेम वर्कफ्लो अपने अकाउंट में यूज़ कर पाओगे, वो भी एकदम फ्री।
इस वीडियो से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस होते हैं, आपके क्वेरीज होती हैं, या फिर आप मुझसे बात करना चाहते हैं, मेरी टीम से बात करना चाहते हैं, तो आप हमसे अपनी क्वेरीज पूछ सकते हैं यहाँ दी गई लिंक पर। और आपको अगर Pabbly Connect की प्राइसिंग जाननी है तो वो आपको ये दी गई लिंक पर मिल जाएगी। और जाते जाते एक बात बता दूं कि हमारा वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो आप हमारी वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। थैंक्स.